Welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं paneer popcorn की रेसिपी, जिसे हम फास्ट के स्टाइल में बनाएंगे और इसे आप अपने नवरात्र व्रत में आराम से खा सकते हैं। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए तैयार करते हैं शाम की चाय के लिए एक मज़ेदार स्नैक्स। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम Paneer. आप इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब मैंने सबसे पहले डाला है थोड़ा सा सेंधा नमक। और सेंधा नमक डालने के बाद अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अगर आप उपवास में खाते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसकी जगह पे काली मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। उपवास देखिए सब अलग तरीके से रखते हैं, तो जो इंग्रेडिएंट आप नहीं खाते हैं आप उसे टोटली स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे मिला देंगे और एक तरह से मैरिनेट कर देंगे और हम इसे साइड में रख देंगे, क्योंकि हमें बैटर तैयार करना है। इस तरह से मैरिनेट करके मिला के इसे रख देंगे। अब देखिए हमें बैटर तैयार करना है, जिसके लिए मैंने आधा कप लिया है कुट्टू का आटा और यहाँ पे इसे मैंने आधा कप लिया है सिंगाड़े का आटा। आटा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो आटा आपके पास ज़्यादा हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, या सिर्फ एक आटे से भी रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। सिंगाड़े के आटे से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ड्राई कम होता है, इसलिए मैंने इस दोनों को मिक्स किया है। डाल रहे हैं कटा हुआ हरा धनिया, कुछ कटी हुई हरी मिर्च, इसे कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा कसा हुआ अदरक। अदरक डालने के बाद नेक्स्ट डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। नेक्स्ट ऐड कर रहे हैं एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, ये Roasted jeera powder है। और यहाँ पर डाल रहे हैं थोड़ी सी सफ़ेद til, लगभग दो छोटे चम्मच। तिल खाना बहुत हेल्दी होता है फास्ट में, तो इसे ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट ऐड करें आधा छोटा चम्मच Amchoor पाउडर। आप नींबू भी डाल सकते हैं अगर आप उपवास में खाते हैं। और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे डाल रहे हैं खसखस। अब हम डाल रहे हैं Roasted peanut powder, यहाँ पर डाल रहे हैं दो चम्मच, इसे कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक। सारे इंग्रेडिएंट डालने के बाद सबसे पहले हम इसे एक ड्राई मिक्स कर देंगे। सारे Ingredients को अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पर धीरे-धीरे शुरू करेंगे पानी डालना और बैटर बनाना। और जो ये बैटर हम बनाएंगे इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, हमें बैटर को थिक रखना है। तो आइए धीरे-धीरे पानी डालना शुरू करते हैं और एक बैटर बनाना स्टार्ट करते हैं। जब भी आप पानी डालें, थोड़ा-थोड़ा पानी डालें। बैटर को हाथ से भी आप बना सकते हैं, एक विस्कर की मदद से भी बना सकते हैं। मैंने इस तरह से यहाँ बैटर देखिए तैयार कर लिया है और यही कंसिस्टेंसी हमारी रहनी चाहिए।
बैटर को अब साइड रख देंगे क्योंकि अब हमें तलने की तैयारी करनी है। तो ये देखिए, हम मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पे अभी ऑयल रखा है। ये हमारा मैरिनेट किया हुआ Paneer और ये है हमारा बैटर। ध्यान रखें, बैटर को पतला बिल्कुल भी ना करें, इसे थिक रखना है हमें। इस तरह से Paneer को कोट कर देंगे बैटर के अंदर। और मैंने एक बार ऑयल को अच्छे से गर्म करके फिर फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है। अभी ऑयल बिल्कुल लो फ्लेम पर है। जो कुट्टू और सिंगाड़े का आटा होता है थोड़ा स्टिक हो जाता है, इसलिए आप धीरे धीरे इसे बनाएं, फ्लेम को लो कर दें एक बार ऑयल को गर्म करने के बाद। आप देख सकते हैं मैंने इसे डाल दिया है Paneer को और फ्लेम जो है बहुत ही लो है अभी। इस तरह से धीरे धीरे जितने आपकी कढ़ाई में आ सकते हैं हमारे जो Paneer के पॉपकॉर्न से सारे यहाँ पर डाल देंगे। अगर आप चाहते हैं तो Paneer का साइज़ और भी छोटा यहाँ पर कर सकते हैं। और डालने के तुरंत बाद आप इसे ना हिलाएं, उसकी जैसे ही एक या दो मिनट हो जाएगा उसके बाद ही आप इसे सेपरेट करना शुरू करें, पलटना शुरू करें और दोनों तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे भून लें। लेकिन डालते ही कभी भी इन पकौड़ों को ना चलाएं। ये देखिए दोनों तरफ से बहुत अच्छे से बन गए हैं, क्रिस्प हो गए हैं, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और हमारे Paneer के पॉपकॉर्न बनकर तैयार हैं। रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी Ingredients जो आप नहीं खाते हैं स्किप कर सकते हैं।